नमस्कार साथियों, iSTUDY Online में आपका स्वागत है। अपन Optics के बारे में डिस्कशन कर रहे थे। फर्स्ट यूनिट अपना रनिंग में था और इंटरफेरेंस से रिलेटेड अपना टॉपिक चल रहा था। जैसा कि आपको कहा गया, फर्स्ट वाला जो अपना यूनिट होगा उसमें कम्प्लीटली अपन इंटरफेरेंस का डिस्कशन करेंगे, दो प्रकार से, तरंगाग्र के विभाजन द्वारा, आयाम के विभाजन द्वारा। तो व्यतिकरण के जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं वो तरंगाग्र के विभाजन द्वारा पढ़े जाते हैं। और एग्जाम्पल जैसे आपको बताया था, पतली फिल्म है, न्यूटन वलय है या फिर माइकलसन व्यतिकरण मापी है, वो अपन आयाम के विभाजन के द्वारा पढ़ते हैं। प्रीवियस लेक्चर में अपन ने व्यतिकरण के बारे में कंप्लीटली डिस्कशन किया था कि क्या व्यतिकरण होता है और व्यतिकरण का प्रयोग किस प्रकार से किया जाता है, बहुत अच्छे से भली भांति आपको बताया गया था। ठीक है, यही मैं आशा रखता हूं कि हर एक बच्चा बैक टू बैक क्लासेस हमारी अटेंड कर रहा है, तभी वो सीखेगा, अदरवाइज नहीं सीखेगा। क्योंकि हर एक आगे का जो कंटेंट होता है वो प्रीवियस कंटेंट पे डिपेंड करता है। जैसे अपनी पीढ़ी भी आगे तभी बढ़ती है जब पीछे वाली स्ट्रोंग थी, अदरवाइज कैसे बढ़ेगी। वही कहानी पूरी एजुकेशन में रहती है। ठीक है, आज की क्लास का भी आपको टैग मिल चुका है व्यतिकरण का सिद्धांत, कि व्यतिकरण किस प्रकार से होता है और कैसी कंडीशन होती है तो संपोषी व्यतिकरण होता है, कैसी कंडीशन हो जिससे विनाशी व्यतिकरण होता है, उसके बारे में अपने को डिस्कशन करना। आराम से समझेंगे, पूरा डेरिवेटिव टाइप में रहेगा। आपका पहले पढ़ा हुआ भी है 12th class में, वापस से भी अपन यहाँ पढ़ेंगे। पूरा सीखने का आप प्रयास कीजिएगा, क्योंकि मैं ये नहीं कहता कि जैसा मैं आपको बताऊंगा वैसा ही आपने 12th में पढ़ा होगा। मेरा तरीका अलग रहेगा, आप जिन सर से पढ़े हो उनका तरीका अलग रहेगा। जाहिर सी बात है, हर एक पर्सन में डिफरेंट तो होता ही है, तो मैच कर भी सकता है, मैच नहीं भी कर सकता है। लेकिन आप कंटेंट पे ध्यान दीजिएगा कि कहाँ पर हमें फोकस करना होता है वैल्यूज फाइंड आउट करने का। अब जैसे मैं आपसे कहूँगा कि आप पथांतर निकालिए, तो पथांतर में मैं एक लॉजिक बताऊंगा आपको, बड़े वाला माइनस छोटे वाला। ठीक है, और पूरे Optics में यही लॉजिक काम में आएगा। बड़ी डिस्टेंस में से छोटी डिस्टेंस कर दो, पथ का आपको अंतर मिल जाएगा। अभी अपन पढ़ेंगे ना तो अच्छे से आप समझोगे। टॉपिक पे चलते हैं अपन और अपने टास्क को अपन कंप्लीट करते हैं, आराम से समझेंगे। एक प्रयोग वही काम मिलेंगे, यंग का द्विसलित प्रयोग होगा, उसका एक डायग्राम अपन यूज करेंगे। डायग्राम यूज करने के बाद अपन उसका एक्सप्लेनेशन देंगे। ठीक है, चलता हूं मैं हेडिंग पे। आप एक पूरी एनर्जी के साथ पूरी क्लास को अटेंड कीजिएगा और पूरा सीखने का प्रयास आप कीजिएगा। क्लास पूरी देख लेना, उसके बाद व्यतिकरण के सिद्धांत का कोई भी पॉइंट ऐसा नहीं होगा जो आप मिस कर बैठोगे। चलो मैं टॉपिक पे, आप साथ नोट्स भी बना सकते हो, इसी वे में आपको पढ़ाया जा रहा है और वैसे भी कोई दिक्कत नहीं है। नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवाए हुए हैं, लिखा है ऑप्टिक्स नोट्स, आप वहां विजिट कीजिएगा, नोट्स ले लीजिएगा, क्या दिक्कत है। ठीक है, चलते हैं टॉपिक पे। आप कंप्लीटली क्लास तक मेरे साथ बने रहिएगा, इसी पॉजिटिव एनर्जी के साथ अपन शुरू करेंगे। अभी आपको कुछ लिखा दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन थोड़े ही टाइम में अपन स्क्रीन को रफ फुल कर देंगे, उसके बाद आगे कंटिन्यूसली बढ़ते रहेंगे। That's okay. चलो मैं लगाता हूँ हेडिंग, व्यतिकरण का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ Interference। आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो, एक छोटा सा थिंग आपको बताए, कई बार अपन इंग्लिश में हेडिंग लगाते हैं और उसमें अगर छोटा एरर कर बैठते, मीन्स एक की जगह ई कर देते, तो आपको ये पता होना चाहिए टॉपिक कौन सा है। अपने कोई हिंदी साहित्य या इंग्लिश लिटरेचर नहीं है कि एक वर्ड से आपके कोई नंबर काटे जाएंगे, तो ऐसा कभी नहीं होता। कॉन्सेप्ट आपका सही होना चाहिए, ठीक है। राइटिंग के नंबर यहाँ बहुत कम काटे जाते हैं। चले अब देखिए, इसके लिए अपन डायग्राम लेंगे। यंग का जो द्विसलिट प्रयोग होगा उसी को यूज करते हुए अपन चलेंगे। यंग का द्विसलिट प्रयोग क्या था, हमने आपको बताया था। यहाँ पर आप कोई एस आपके पास में था इस प्रकार से, आगे आपने फिर दो स्लिट ली थी। ऑप्टिक्स का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट डायग्राम है, जिस बच्चे के डायग्राम समझ आ जाएगा ऐसा मानो उसके टॉपिक पूरा समझ आ जाएगा। और मेरा पूरा प्रयास रहेगा मैं जितना आराम से हो सके डायग्राम बनाऊं, ठीक है। डायग्राम में अगर टाइम लगे तो उसको आप अदर वे में मत लीजिएगा। यहाँ पर आगे स्लिट लगी हुई थी, एक को अपन ने S1 बोला था, एक को S2 बोला था, और इस स्लिट से आगे अपन ने पर्दा लिया था। ले लो पर्दा, ये अपने पास कोई पर्दा, ठीक है जी। अब अपन यहाँ क्या बोलेंगे कि कोई ऐसी अवस्था है उस पर जिससे कि इधर से जो तरंग जा रही है, तरंगाग्र जा रहा है, वो तरंगाग्र किसी बिंदु के ऊपर व्यतिकरण करे। व्यतिकरण करे मीन्स अपने को दिखाई दे। अपने को दिखाई कब देगा? संपोषी व्यतिकरण में, ठीक है। तो वहां संपोषी व्यतिकरण होता है, तो उसके लिए अपन कोई बिंदु ले लेते हैं। मीन्स होगा क्या, यहाँ से वापस से थोड़ा सा समझ लीजिएगा, इस प्रकार से तरंगाग्र गुजरेंगे, ये तरंगाग्र S1 और S2 तक पहुंचेंगे। मीन्स ऐसे मान सकते हो आप, मान लो मैं यहाँ पर कोई बिंदु ले लूं जिसको P बिंदु नाम दे दूं, यहाँ मैंने कोई पॉइंट ले लिया जिसको मैंने कहा P। अब P बिंदु पर मेरे को व्यतिकरण की स्टडी करनी है, तो जायज सी बात है यहाँ से जो प्रकाश किरण निकल रही है वो प्रकाश किरण कहाँ पहुँचे, P पर पहुंचे, तभी तो अपना काम होगा, अदरवाइज कैसे होगा। तो अपन कहेंगे कि इस S से निकलता हुआ कोई तरंगाग्र P बिंदु पर पहुंच सकता है, मीन्स यहाँ से यदि ये वाली तरंग कहाँ पहुंचे, तरंगाग्र P बिंदु पर पहुंचे, उसी प्रकार यहाँ से कोई तरंगाग्र होगा जो कि P बिंदु पर पहुंचे। अब नॉर्मली आप क्या कहते हो कि इन दोनों के बीच की दूरी, मीन्स इसका जो मध्य बिंदु है और इसका जो मध्य बिंदु है, दोनों स्लिट्स के बीच की दूरी कितनी ली जाती है, ऐसा आप बोलते हो। तो नॉर्मली हमने क्या कहा कि यदि कोई प्रकाश स्रोत से प्रकाश किरण निकलेगी, वो स्लिट से गुजरने के बाद व्यतिकरण की घटना के लिए अपन ने कोई बिंदु P लिया कि जैसे ही ये तरंगे बिंदु P के ऊपर पहुंचेगी, P के ऊपर पहुंचते ही वहां व्यतिकरण की घटना घटित हो जाएगी। ठीक है जी। अब व्यतिकरण की घटना घटित हुई, उसकी स्टडी करनी है। इस डिस्टेंस को आप लेते हो डी, ये टॉपिक भी पढ़ेंगे अपन, डी और डी के बीच का रिलेशन भी पढ़ेंगे नेक्स्ट आगे वाली क्लास में, don't problem. अब यहाँ क्या होगा, तरंग जा रही है तो तरंग का समीकरण आपको पता होना चाहिए। सुनिए, कोई भी तरंग आपको दी जाती है, उस तरंग का यदि आपको समीकरण लिखना होता है तो मान अपन इस प्रकार से लिखते हैं। मान लो कोई तरंग जा रही है साई, इसका समीकरण होता है A sine omega t minus k x। इस प्रकार से किसी तरंग का समीकरण लिखा जाता है, जहां पर ओमेगा क्या होती है, उस तरंग की आवृत्ति मीन्स फ्रीक्वेंसी, ठीक है, और के होता है संचरण नियतांक कि तरंग किस वेग से संचरित हो रही है। समझना बात को, के क्या है, तरंग संचरण नियतांक। इस प्रकार से अपन किसी वेव को शो करते हैं। अब अपने पास अपन देख रहे हैं P बिंदु पर जो वेव पहुंच रही है या जो तरंग पहुंच रही है या जो प्रकाश की किरण पहुंच रही है, वो S1 से भी पहुंच रही है, S2 से भी पहुंच रही है, तभी तो यहाँ व्यतिकरण की घटना घटित हो रही है। इसका मीनिंग क्या है, यदि हम यहाँ व्यतिकरण के बारे में कंप्लीटली स्टडी करें तो हमारे पास दो तरंगें जा रही है, तो इस प्रकार के दो इक्वेशन हमें काम में लेने होंगे। अब मैं आपकी बुक के अकॉर्डिंग चलता हूँ। आपकी बुक में जो अपन ने यहाँ साई लिखा है, इस साई को आपकी बुक में ई से अगला रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। उसी प्रकार आयाम को ऐसे, फिर sine omega t minus k x। Means अब हम यहाँ से शुरू करने वाले हैं कि फर्स्ट तरंग यदि P बिंदु पर पहुंचे तो S1P का समीकरण, ठीक है, उसी प्रकार S2P का समीकरण। समझिए आप बात को, थोड़ा लिखते भी हैं क्योंकि थ्योरेटिकल थोड़ा सब्जेक्ट अपने पास में ये रहता है। देखिए, बिंदु P पर S1 से पहुंचने वाली प्रकाश किरण का समीकरण। आपकी बुक के अकॉर्डिंग चल लो। फर्स्ट में जैसे ई अपन ने दर्शाया तो फर्स्ट के लिए अगला E1 लेता है, दूसरे के लिए अगला E2 लेता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, अपन भी ले लेते हैं। फर्स्ट जा रही है तो E1 क्या होगा, A sine omega t minus 5। अब साथ में आपकी बुक वाला स्मॉल a लेता है, ठीक है, ए साइन, आप कुछ भी ले सकते हो, कैपिटल ले सकते हो, लेकिन आपको एक सजेशन दे, आपको बुक्स के अकॉर्डिंग चलना होता है, ठीक है ना। कई बार प्रूफ करने के लिए कोई फॉर्मूला आता है और कैरेक्टर आपको बुक वाला ही मिलता है, तो आप वहाँ थोड़ा सा घबरा जाते हो कि ये कांस्टेंट कहाँ से आ गया। तो ये लॉजिक है कि आप बुक को रेफरेंस मान के ही चला करो। E equal to A sine omega t minus k x। अच्छा जी, अब आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि ये तरंग यदि यहाँ से यहाँ तक जा रही है तो इसकी कुछ ना कुछ क्या है, वेवलेंथ है। अरे जो लाइट इस बिंदु से बिंदु P पर जा रही है वही लाइट तो S2 से P बिंदु पर जा रही है, समझना बात को। इसका मीनिंग क्या है कि इन दोनों की तरंगदैर्ध्य बराबर होगी। व्यतिकरण की आवश्यक शर्त में पढ़ा था, व्यतिकरण की घटना तभी घटित होगी जब लगभग समान तरंगदैर्ध्य की तरंगे आपस में अध्यारोपित होगी। समझ गए? क्लास लंबी हो सकती है क्योंकि बहुत बड़ा टॉपिक है। चलो आगे, इतना काम हुआ मीन्स तो मैं आपको बता रहा था तरंग संचरण नियतांक के और लेमडा में संबंध होता है k equal to 2 pi upon lambda. ठीक है जी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए तरंग कौन सी है, फर्स्ट तरंग। फर्स्ट तरंग का विस्थापन मीन्स फर्स्ट तरंग S1 से कहां तक जा रही है, P तक जा रही है। मीन्स यदि फर्स्ट तरंग का मेरे को विस्थापन लिखना है x, तो कौन सा है, S1। तो इसको मैं इस वे में भी लिख सकता हूँ ना, E1 equal to A sine omega t minus k की जगह 2 पाई अपॉन लेमडा, x की जगह क्या आ गया, S1 P। कोई दिक्कत? इक्वेशन नंबर 1। इसी प्रकार P पर S2 से पहुंचने वाली प्रकाश किरण का समीकरण आप सीधा लिख सकते हो ना। ये लिखने के बाद यह आपको बताया, देखिए अपन मान लेते हैं कि प्रकाश तरंग के लिए कोई वेव्स फंक्शन है E2, ठीक है, तो E2 equal to A sine omega t minus k x, तो 2 pi upon lambda into S1 P की जगह क्या जी, S2 P। यहाँ तक फॉलो किया, पूरा आसान सा कंटेंट अपने पास में था, ठीक है। थोड़ा सा मेजर आप कर सकते हो कि किस वे में अपन चला, क्योंकि अब अपन इसको रफ करने वाले हैं।
ठीक है, अब देखो अध्यारोपण की घटना घटित होगी। यहाँ E1 और E2 क्या है, विस्थापन की तरंग कितनी विस्थापित हो रही है। तो अध्यारोपण के पश्चात क्या होता है कि कुल विस्थापन अलग अलग विस्थापनों के योग के बराबर होता है। तो मैं यहाँ थोड़ा सा लिखता हूँ, अतः अध्यारोपण सिद्धांत पढ़ा चुके पूरा, अध्यारोपण के सिद्धांत से, ठीक है, समटाइम्स वेट, बड़ा डेरिवेशन चलेगा मेरे दोस्त, कंप्लीटली क्लास अटेंड करोगे तो कोई दिक्कत नहीं रहेगी, साथ साथ खुद से करने का प्रयास कीजिए। देखिए दो अलग अलग विस्थापन है तो अध्यारोपण का सिद्धांत क्या होता है, परिणामी विस्थापन अलग अलग विस्थापनों के योग के बराबर होता है। मीन्स अपन मान लेते हैं कि परिणामी जो विस्थापन है वो क्या है अपने लिए, E है, तो E equal to क्या हो जाएगा, E1 plus E2। Equation मान लो इसको 3। अब एक बात और बताएं आपको, जब भी अध्यारोपण का नियम लगाते हो तो अलग अलग विस्थापन का परिमाण भी आप लेते हो। यहाँ विस्थापन को हमेशा आप धनात्मक, क्योंकि विस्थापन धनात्मक होता है, ठीक है, तो यहाँ पर आप इजीली क्या लगा सकते हो, मैग्नीट्यूड लगा सकते हो। समझ गए बात को। यूजिंग इक्वेशन E1 और E2 अपन ने लगा निकाल ली, यूजिंग इक्वेशन 1 एंड <coughs> सॉरी, चलो यहाँ से E बराबर E1 क्या है, A sine omega t minus 2 pi upon lambda S1P, ठीक है, प्लस नेक्स्ट वाला A sine omega t minus 2 pi upon lambda S2P, ठीक है। अब वापस देखिए फंक्शन लिखा हुआ है साइन ए माइनस बी। अब अपन थोड़ा ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे अपन ने लिखा है ना ए साइन ओमेगा टी, उसके बाद ए साइन ओमेगा टी, तो यहाँ पर अपन ये बोल सकते हैं कि यहाँ इसका यदि आयाम अलग अलग हो, मीन्स आप ये थोड़ा सा मेजर कीजिएगा कि यहाँ बिंदु P था, ठीक है, यहाँ S1 था, यहाँ S2, ये तरंग तो जल्दी से यहाँ पहुँच जाएगी, ये तरंग जल्दी से नहीं पहुँचेगी इसकी कंपेरिजन। तो अपन थोड़ा सा ऐसे कर सकते हैं कि फर्स्ट वाली का आयाम हमने कोई A लिया है, दूसरी का आयाम हम कोई B ले सकते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर अपन क्या ले सकते हैं, B। Means आयाम लगभग बराबर होगा, लेकिन मान लिया अपन ने कि थोड़ा चेंज हो गया, तो A आ गया वहाँ पे B। अब यदि ऐसा कहाँ लिखा है तो आप जानते हो एक फॉर्मूला होगा साइन ए माइनस बी। देखिए sine A minus B, sine A minus B, sine A cos B minus cos A sine B। क्या होगा जी, साइन ए cos B minus cos A sine. अब देखिए यहाँ ये स्टेप पूरा आएगा नहीं, तो वापस अपन इधर से चलते हैं ताकि कंप्लीट स्टेप एक साथ हो जाए। समटाइम्स वेट, बच्चे लास्ट तक मेरे साथ जुड़ा रहेगा तो पूरा समझ जाएगा। और मेरी एक आदत है, मैं थोड़ा धीरे लेके चलता हूँ ताकि बच्चा अच्छा समझे, ठीक है। घास काटने का यहाँ कोई मीनिंग नहीं होता। लगाओ फॉर्मूला, E बराबर A sine A cos B sine omega t cos 2 pi upon lambda S1P minus cos A, तो ए की जगह ओमेगा टी है, कोस ए, फिर क्या है sine B means 2 pi upon lambda S2, इतना काम हो गया। उसके बाद चलो प्लस बी, वापस साइन ए कोस बी की टर्म रहेगी तो sine omega t cos 2 pi upon lambda S2P, ठीक है, minus cos omega t sine 2 pi upon lambda S2, हो गया अपना काम। देखिए यहाँ साइन ओमेगा टी है, यहाँ पर साइन ओमेगा टी की टर्म है, अपन साइन ओमेगा टी की टर्म को बाहर ले लेंगे, ठीक है, मीन्स यहाँ से और यहाँ से ले E equal to sine omega t बाहर लिया मैंने, देखो तो क्या रहा, यहाँ पे क्या रह गया A cos 2 pi upon lambda S1P, पूरा का पूरा मैथमेटिकल है, साइन ओमेगा टी बाहर लिया, अंदर क्या रहा plus B cos 2 pi upon lambda S2, इतना काम हुआ। इस टर्म में और इस टर्म में क्या है कोस ओमेगा टी है, तो यहाँ से अपन बाहर ले सकते हैं माइनस, इसी स्टेप के आगे है ये वाला, ठीक है, स्क्रीन पे पूरा नहीं आता उस वजह से लिखा है ताकि डेरिवेशन उधर भी अपन साथ साथ कर सके। माइनस कोस ओमेगा टी अपन ने लिया, इस स्टेप में क्या रह गया ए बाहर बैठा है, इसको मत भूल जाना, A sine 2 pi upon lambda S2P, ठीक है, फिर प्लस माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, आगे क्या रह जाएगा sine 2 pi upon lambda into S2B, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, नो प्रॉब्लम। इसको नेक्स्ट वाला इक्वेशन मान सकते हैं अपन 4। अब देखिए समीकरण 4 में ये जो टर्म लिखी गई है A cos means A cos 2 pi upon lambda S1P, फिर बी वाली टर्म, तो पूरे में क्या है कोस है, तो देखिए इसको एक पैरामीटर से अपन रिप्लेस करेंगे, ठीक है। देखो कैसे, बट A cos 2 pi upon lambda S1P plus B cos 2 pi upon lambda S2P, इसको लिखेंगे अपन are cos theta. याद रखने का तरीका ये है कि जिस टर्म में कोस का फंक्शन अपने पास आ रहा है उसको तो कोस थीटा का फंक्शन, जिसमें साइन थीटा आएगा उसको अपन साइन थीटा का फंक्शन एज्यूम करेंगे। ठीक है, मीन्स इसमें क्या रह गया, साइन है दोनों जगह, तो इसको are sine theta assume कर लेंगे। ठीक है, and A sine 2 pi upon lambda S2P plus B sine 2 pi upon lambda S2P that equal S1P आएगा, S2P आएगा, उसके बाद यहाँ पे S1P है ना, S1P, तो S1P और S2P R sine theta. ये गलती नहीं होती, ये मिसप्रिंटिंग होता है। इसको मैं इक्वेशन ए ले लेता हूँ, इसको इक्वेशन बी ले लेता हूँ। आराम से देखिएगा, बस एक तरीका याद रखिएगा, कोस वाले को कोस का फंक्शन, साइन वाले को साइन का फंक्शन अपने को एज्यूम करना रहता है। ठीक है जी, using equation A and B in equation 4 कर दो। Using equation A and B in equation 4, क्या मिल जाएगा अपने को, E equal to, E क्या है, परिणामी विस्थापन। मीन्स आप क्या निकाल रहे हो, बिंदु P पर पहुंचने वाली तरंग का परिणामी विस्थापन निकाल रहे हो। आपको पता होना चाहिए थ्योरेटिकली भी अपन किसका एनालिसिस कर रहे हैं। यहां से चलो, क्या है, साइन ओमेगा टी। फिर आगे वाला जो भी फंक्शन था अपने पास, देखिए ए कोस वाला, इसको क्या माना, are cos theta, तो ऐसे लिख सकते हैं ना are cos theta. फिर आगे बढ़ो, क्या आ जाएगा, माइनस का सिंबल है, माइनस कोस ओमेगा टी। इस वाले की जगह रखोगे तो क्या आ जाएगा, आर बाहर लो, यहाँ क्या आ गया, साइन ओमेगा टी। ठीक है, E equal to are बाहर लिया तो sine omega t cos theta minus, अब मैं बता देता हूँ जो मैं यहाँ थीटा एज्यूम कर रहा हूँ, आपने शायद फाई एज्यूम किया होगा, और ये क्या होता है, कलांतर होता है कि बिंदु P पर पहुंचने वाली जो तरंग है उसमें कितना कलांतर है, तो दोनों के बीच कोई थीटा कलांतर लेके अपन चलते हैं। ठीक है, minus cos Omega t sine theta है ये थीटा, ठीक है। वापस देखो क्या बन गया, sine A cos B minus cos A sine B। तो अभी यहीं पे लिखा हुआ था, इसको क्या लिख सकते हैं, साइन ए माइनस बी, तो ओमेगा टी माइनस थीटा। आपसे पूछे ये क्या है, समीकरण 5, आप बोल सकते हो जो कि परिणामी तरंग का विस्थापन है, जो कि परिणामी तरंग का विस्थापन है, ठीक है। अब आपसे कोई ये कह देता है कि आपने विस्थापन तो निकाल लिया, जो आपने यहाँ ये कांस्टेंट are निकाला है ये क्या है, आयाम। ये क्या था कि तरंग के अलग घटक का आयाम था, ए और बी, ए था E1 घटक का, बी था E2 घटक का, ठीक है। तो अपन यहाँ क्या कह रहे हैं, अब यदि आपके पास आर आ रहा है तो आर क्या है, परिणामी तरंग का आयाम। अब आपका एक डाउट ये हो सकता है कि सर आपने ए और बी दो ही आयाम क्यों लिए, उसके पीछे मैं लॉजिक बताता हूँ। जब EM विकिरण अपनी यहाँ पे आती है, मीन सूर्य सन जो अपने पास सोर्स प्रेजेंट है वहाँ से जो रे यहाँ पर आती है उसके दो घटक होते हैं, एक तो होता है विद्युत क्षेत्र घटक, दूसरा होता है चुंबकीय क्षेत्र घटक। तो विद्युत क्षेत्र घटक के अकॉर्डिंग अलग रेखाएं चलेगी, मीन्स अलग तरंग चलेगी, और चुंबकीय क्षेत्र के घटक के अकॉर्डिंग अलग तरंग चलेगी। तो दो घटक मीन्स दो प्रकार के पैरामीटर हमारे पास है, इलेक्ट्रिक फील्ड अपने पास है, मैग्नेटिक फील्ड अपने पास है। इसका मीनिंग क्या है, दोनों का आयाम भी अलग अलग होगा। यही पर्पस था, मैंने एक का आयाम ए लिया था, दूसरे का आयाम क्या लिया है, बी लिया है, ठीक है, कभी डाउट नहीं होगा। उसके बाद आपसे कहे आर क्या निकला, आर बोल सकते हो दोनों का अध्यारोपण हुआ, अध्यारोपित होते होते तरंग अपने तक पहुंचती है, तो उस अध्यारोपण के पश्चात कितना आयाम है वो क्या निकल के आ जाता है, ये आर, ठीक है। अच्छा, एक रिलेशन और बता दें, कभी भी आपको कहा जाए कि तीव्रता और आयाम के बीच का रिलेशन क्या है, तो देखिए तीव्रता हमेशा आयाम के स्क्वायर के समानुपाती होती है, अपन यह यूज करेंगे। अब आपसे क्वेश्चन अगला ये करता है कि आप हमें ये बताइए कि आपने जो ये आर माना है, इस आर का मान क्या है, तो इस आर का मान आप कैसे निकालोगे। अब नेक्स्ट टास्क अपना क्या है, हमने परिणामी विस्थापन निकाल लिया, अब परिणामी जो तरंग हमारे पास है उस तरंग का आयाम क्या है व्यतिकरण की घटना होने के बाद, ठीक है। बढ़ते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्या करेंगे देखो, समीकरण ए और बी को स्क्वायर करके जोड़ देंगे। क्यों किया मैंने, क्योंकि cos square theta plus sine square theta 1 होता है, स्क्वायर किया तो r square r square r square बाहर आया तो sine square theta plus cos square theta क्या हो गया 1। आर निकालूंगा तो इधर जो भी है उसका क्या ले लूंगा, रूट ले लूंगा। इस पर्पज से मैं यह काम करने जा रहा हूं। मीन्स समीकरण ए व बी का वर्ग करके जोड़ने पर वर्ग करके जोड़ने पर। तो इसमें खास ध्यान क्या रखोगे, लेफ्ट वाला लेफ्ट वाले पार्ट के साथ सॉल्यूशन होता है और राइट वाला राइट वाले पार्ट के साथ सॉल्व होगा। देखिए जी, स्टेप बाय स्टेप चलना रहता है अपने को। लेफ्ट वाला पार्ट ये है तो a cos 2 pi upon lambda S1P plus b cos 2 pi upon lambda S2P, इसका मैंने स्क्वायर कर दिया, ठीक है। फिर प्लस इसका स्क्वायर करना है ए साइन, ध्यान से देखिएगा कोई एरर ना हो जाए, 2 पाई अपॉन लैम्डा, क्योंकि ऑफलाइन क्लास अगर होती तो आप बता देते सर यहाँ आप कर रहे हो, क्योंकि इतना बड़ा डेरिवेशन हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं होती, लेकिन ढूंढना बड़ी बात है, अपन ढूंढ लेते हैं। S1P plus b sine 2 pi upon lambda S2P, इसका कर तो स्क्वायर करके जोड़ दिया, लेफ्ट वाले पार्ट का काम हो गया। अब मैं मूव करता हूँ राइट वाले पार्ट की ओर। राइट वाला पार्ट क्या हो जाएगा, r square cos square theta plus r square sine square theta. Solution करना है, आ जाओ महारत हासिल कर लो, करेंगे अभी, कोई दिक्कत नहीं है। A plus b square, a square plus b square plus 2ab, कहाँ पे भी लिखा है a plus B square, तो सॉल्यूशन होगा a square plus b square plus 2ab। चलो करते हैं यहाँ से, ए स्क्वायर मीन्स फर्स्ट का स्क्वायर, तो a square cos square 2 pi upon lambda dot S1P, first का काम हो गया। आगे वाले का करो, नेक्स्ट का plus b square cos square 2 pi upon lambda S2 plus 2ab, तो प्लस 2ab क्या आ जाएगा साथ में, cos 2 pi upon lambda S1P cos 2 pi upon lambda S2P, ठीक है। नेक्स्ट आगे वाले का करो, plus a square sine square 2 pi upon lambda S1P, next plus b square sine square, यहाँ स्क्वायर पिताजी, हाँ 2 पाई है क्या, स्क्वायर नहीं है, sine square 2 pi upon lambda S2P, एक टर्म रह गया, प्लस 2ab साथ में आ जाएगा साइन, दिखाई दे रहा आपको S 2 pi upon lambda S1P dot, यहाँ लिखता हूँ मैं dot sine 2 pi upon lambda S2P equal to क्या है, आर स्क्वायर बाहर लो तो अंदर क्या रह गया, sine square theta plus cos square theta। कितना बड़ा टर्म आ गया, कैसे याद होगा, याद नहीं करना, तरीका आपको सीखना है कि किस तरीके से मेरे को आगे बढ़ना रहेगा। तरीका जहां समझ आ जाएगा ऐसे मानो कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। चलो आगे बढ़ते हैं, करते हैं सॉल्यूशन। देखिए एक तो ये टर्म आपको नजर आ रही है, दूसरी ये टर्म आपको नजर आ रही है, और दोनों में से यदि मैं ए स्क्वायर बाहर लूँ तो अंदर क्या रह गया, cos square 2 pi upon lambda S1P dot वहाँ पे plus sine square 2 pi upon lambda S2P, हो गया इतना काम। प्लस उसके बाद इस टर्म को देखिए और इस वाले टर्म को आप देखिएगा, आपको क्या नजर आ रहा है कि यहाँ पर अपन बी स्क्वायर को बाहर ले लें, अंदर क्या रह जाएगा, cos square 2 pi divided by lambda S2P, ठीक है। आगे चलो, plus sine square 2 pi upon lambda S1P। अब जो टर्म रह गया उसका सॉल्यूशन कर लो। यहाँ पे लिखता हूं मैं प्लस 2ab दोनों में बाहर है, ठीक है। क्या हुआ, cos 2 pi upon lambda S1P cos 2 pi upon lambda S2P, फिर आगे क्या हो जाएगा, plus sine 2 pi upon lambda S1P sine 2 pi upon lambda S2P, और राइट साइड में ये तो 1 हो गया, क्या रह जाएगा ओनली are square. अच्छे से मेजर करो कि कहाँ कोई जल्दीबाजी वाली टर्म तो नहीं है अपने पास, क्योंकि जल्दीबाजी हो जाती है तब थोड़ा सा ठीक नहीं रहता। चलो आगे देखिए क्या लिखा हुआ है, cos A cos B plus sine A sine B, formula लगाना होगा और उससे अपने को सॉल्यूशन करना होगा। पहले देखिए cos square theta plus sine, ये देखो कोस स्क्वायर S1P, उसके बाद क्या है साइन स्क्वायर S1P, ये S1P है यहाँ पे तो यहाँ S1 आएगा, ठीक है ना, ये थोड़ा सा ठीक नहीं है, S2 यहाँ पे ले रखा है तो यहाँ पे S2 आएगा, आगे वाला S2P। तो क्या देखा अपन ने, ए स्क्वायर बाहर लिया तो cos square theta plus sine square theta, B square बाहर लिया तो कोस स्क्वायर थीटा प्लस, ऐसा क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर जो एंगल बन रहा है देख लो, एंगल दोनों का क्या है सेम है, तो sine square theta plus cos square theta 1 हो गया। मीन्स क्या मिल जाएगा नेक्स्ट स्टेप, ए स्क्वायर तो यहाँ से मिला प्लस आगे से क्या मिला बी स्क्वायर। इसको एक बार ऐसे ही लिख लो ताकि प्रॉब्लम ना हो, 2ab Cos 2 pi upon lambda S1p cos 2 pi upon lambda S2p plus sine 2 pi upon lambda S1p sine 2 pi upon lambda S2p किसके इक्विवेलेंट आ गया, are square की इक्वल आ गया। हमें फाइनली निकालना भी आर है, मीन्स are के द्वारा हम तीव्रता की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। और जैसा कि कहा तीव्रता आयाम के वर्ग के समानुपाती होती है। अभी करेंगे, बेस एक छोटा सा तरीका बताएंगे, उससे अपना काम हो जाएगा। अब देखिए इसको आप क्या लिख सकते हो, cos A minus B, means देखो A square plus B square plus 2ab cos 2 pi upon lambda A minus B, बड़े वाला माइनस छोटे वाला लोगे हमेशा, क्योंकि बड़ा कौन सा है S2p minus क्या है S1p, ठीक है ना, ये ध्यान रखना S1p minus S2p। देख लो आप cos A minus B का फॉर्मूला क्या होता है, cos A cos B plus sin A sin B। That means इसको अपन ने इस वाले फंक्शन में लिखा, किसके इक्विवेलेंट आ गई ये वाली वैल्यू are square के इक्वल आ चुकी। देखिए कितना बड़ा डेरिवेशन था, सॉल्यूशन किया, सॉल्यूशन करने के बाद एक छोटा सा स्टेप हमारे पास निकल के आ चुका है, ठीक है। बड़े आगे जो कंसेप्ट्स अपन जानते हैं वो वाला कंसेप्ट्स अपन यहाँ अप्लाई कर दें ताकि हमारा काम हो सके। कौन से वाला, कि यदि हमें तीव्रता निकालनी है तो हम क्या करेंगे, प्रोपोर्शनल करेंगे आर स्क्वायर के, क्योंकि तीव्रता आयाम के स्क्वायर के समानुपाती निकालें। देखो क्या होगा, इसको नेक्स्ट वाला इक्वेशन दो पहले 6, देखिए कहाँ करें अपन, हाँ यहाँ कर लेते हैं। तीव्रता जो होती है वो आयाम, कोई भी रैंडम आयाम है उसके स्क्वायर के समानुपाती होती है। एक किसका आयाम था, फर्स्ट वाले का आयाम था, तो फर्स्ट वाले की तीव्रता देखिए ये अपने को लैंग्वेज में लिखना होता है कि जो E1 अपन ने माना था उसकी तीव्रता क्या हो, I1 हो, ठीक है। तो I1 proportional होगा उसके आयाम के a square. I1 को यहां से हटाते हैं तो कांस्टेंट लिखते हैं I naught into a square, और ये कांस्टेंट तो सबके लिए सेम ही होगा, प्रोपोर्शनल हटाएंगे तो। देखिए नेक्स्ट, जब अपन ने E2 तरंग ली थी तो E2 के रिस्पेक्ट में कोई इंटेंसिटी मान लेंगे I2 होगी, ठीक है। मीन्स यहां से I2 proportional किसके होगी, B square के, क्योंकि दूसरे वाले का आयाम हमने B लिया था, कोई प्रॉब्लम नहीं है। I2 constant तो सेम रहेगा, A note into क्या, B square. अपने को क्या निकालना है, देखो ए स्क्वायर ए बी का मान निकालना है कि ए की वैल्यू क्या है और बी की वैल्यू क्या है। तो यहां से अपन निकालते हैं, थोड़ा सा आप समय दीजिएगा। ये जो महाभारत है इसको मैं और रफ करता हूं।
इस डेरिवेशन का ये पार्ट ही सबसे इंपॉर्टेंट है, जो बच्चा ये कर लेता है ना उस बच्चे की दिक्कतें नहीं रहती है। फिर बोर तो महसूस नहीं हो रहे हो, सब बताया जा रहा आपको, कुछ भी रटाया नहीं जा रहा। सीधा स्टेप जहां आता है बोरिंग सीन वहां आता है। फॉलो कर रहे हो ना पूरा क्लास में कंप्लीटली मेरे साथ रहोगे तो पूरा फॉलो इजीली। हाँ, समय लेता हूं मैं, समय लग सकता है, ठीक है जी। चलो आगे, वो जो इक्वेशन अपन ने लिखे हैं वहां से ए स्क्वायर क्या होगा, I1 upon I naught, ठीक है। बी स्क्वायर क्या होगा, I2 upon I naught. अच्छा, ए बराबर बी मीन्स अपन ये कह सकते हैं ना कि ए की वैल्यू क्या होगी, तो इसका रूट हो जाएगा, ले लो और root of I1 upon I naught. B क्या हो जाएगा, और रूट ऑफ I2 upon, इसको नेक्स्ट वाला इक्वेशन दे दो 7। समीकरण 7 को आप यहां पर पुटअप कर दो, means using equation 7 in equation 6 रखो। ए स्क्वायर क्या है, I1 divided by I naught, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो आगे, प्लस बी स्क्वायर क्या है, I2 upon I naught. मैंने जैसा कहा है कि हो सकता है आपने इससे डिफरेंट पहले पढ़ा होगा, लेकिन सबके तरीके अलग होते हैं। आगे बढ़ो, फिर क्या आ गया, प्लस 2a, ए की जगह क्या है, root I1 upon I naught, B की जगह root I2 upon I naught. फिर क्या है, cos 2 pi divided by lambda S2P minus S1P that equal R square. ठीक है जी, करते हैं सॉल्यूशन। थोड़ा लेंथी है लेकिन हार्ड बिल्कुल नहीं है, आप निश्चिंत रहें। सॉल्यूशन करो, देखिए I1 upon I naught plus I2 upon I naught plus 2, इसको लिख सकते हैं ना root I1 I2 divided by नीचे आई नोट स्क्वायर हो जाएगा। आई नोट स्क्वायर को यहाँ से बाहर निकालेंगे तो ये भी यहाँ अपॉन में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। Cos 2 pi upon lambda S2P minus S1P किसके बराबर जी, आर स्क्वायर. यहाँ से आई नोट LCM ले लो, ये लो, क्या रहा I1 plus I2 plus 2 root I1 I2 cos 2 pi upon lambda S2P minus S1P किसके बराबर जी, आर। इसको नेक्स्ट टर्म क्या हो जाएगा, I1 plus I2, इसको उधर मल्टीपल कर दो, plus 2 root I1 I2 cos 2 pi divided by lambda S2P minus S1P equal to क्या हो गया, I naught R square. अरे ये क्या है, आर क्या था, परिणामी तरंग का विस्थापन था, नहीं परिणामी तरंग का आयाम था। आयाम किससे मल्टीपल हो रहा है, आई नोट से। मीन्स यहां पर देखिए जिस प्रकार तीव्रता आयाम के स्क्वायर के समानुपाती है, तो हम परिणामी तरंग है और जो परिणामी तरंग होती है उस परिणामी तरंग की तीव्रता क्या मानते हैं अपन, आई मानते हैं। तो यहां से क्या होगा, बट I किसके प्रोपोर्शनल होगा, आर स्क्वायर के, तो कांस्टेंट हटाओगे तो I naught into R square, then क्या मिल जाएगा यहां से, I1 plus I2 plus 2 root I1 I2 cos 2 pi upon lambda S2P minus S1P equal किसके आ गया, I के इक्वल आ गया। थोड़ा यदि आप सुंदर लिखना चाहो तो इसको ऐसे लिख सकते हो, I equal to I1 plus I2 plus 2 root I1 I2 cos 2 pi upon lambda S2P minus क्या हो गया, S1P। देखिए बट कलांतर थीटा क्या होता है, 2 पाई अपॉन लैम्डा इंटू पथांतर, ठीक है। S2P minus S1P, बड़े वाला माइनस छोटे वाला करते हो तब आपको पथांतर मिलता है। अपन मान लेते हैं पथांतर की वैल्यू क्या है अपने पास, 2 पाई अपॉन लैम्डा, पथांतर को डेल्टा से अपन शो करेंगे, जहां डेल्टा की वैल्यू क्या है, S2P minus S1P। यहां पर यूज करके इस वाले फॉर्म में भी आप लिख सकते हो। Means I equal to I1 plus I2 plus 2 root I1 I2 cos delta। इसको नेक्स्ट वाला इक्वेशन ले सकते हैं अपन 8, समीकरण 8 व्यतिकरण प्रतिरूप में तीव्रता का व्यंजक व्यक्त करती है। आयाम का निकाल लिया था, मीन्स जहां पर आर स्क्वायर के इक्विवेलेंट वैल्यू आ गई थी वहां आयाम का निकल गया था। मीन्स यहां मैं लिख देता हूं समीकरण 8 व्यतिकरण की घटना के लिए तीव्रता का व्यंजक है।
अब भैया मुझे नहीं पता आपने किस तरीके से पढ़ा है, सबसे अच्छा और सुपरहिट तरीका यही होता है, इसी तरीके की मदद से अपन सारे कॉन्सेप्ट सीख सकते हैं। फिर भी आपने जो पढ़ा है वो भी आप लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। लेकिन ये मैं कहता हूँ, ये क्लास आपने अटेंड किया तो कुछ ज़्यादा आपने सीखा है, जो पहले सीखा था उससे कुछ ज़्यादा सीखा है, अभी तो और सिखाएंगे। तीव्रता का व्यंजक निकला है, तीव्रता के व्यंजक के बाद कौन सी घटना होती है तब तो संपोषी व्यतिकरण, कौन सी घटना हो तो विनाशी व्यतिकरण, वो भी आप रटते थे, जब ऐसा हो तो संपोषी, जब ऐसा हो तो विनाशी। लेकिन हम समझेंगे, ठीक है। थोड़ा मैं साइड होता हूँ, आप जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज है वो स्क्रीन पे देख पा रहे हो, यदि ये फॉर्मूलाज आपको पता है तो आप इजीली पूरा काम कर सकते हो, ठीक है। बढ़ते हैं अपन आगे। अब इस तीव्रता का वितरण किस प्रकार से होता है, ये जो तीव्रता लिखी हुई है इसका वितरण मीन्स वितरण होगा तभी अपन बोलेंगे कि संपोषी व्यतिकरण, तभी अपन बोलेंगे विनाशी व्यतिकरण। तो दो छोटे छोटे पॉइंट है उनके बारे में और अपन डिस्कस कर लेते हैं ताकि पूरा टॉपिक साथ ही हो जाए। देखिए समझना है आपको, रटना नहीं है, मैं बिल्कुल नहीं रटवाऊंगा आपको, निश्चिंत रहें आप। जब दीप्त फ्रिंज बनती है तो अपने को ज़्यादा चमकीला दिखाई देता है, जब अदीप्त बनती है तो अपने को कम चमकीला दिखाई देता है, ठीक है। ये बात तो फैक्ट होगी आपको। उसके अलावा देखिए यहां आप बोलते हो संपोषी व्यतिकरण, विनाशी व्यतिकरण। देखिए इस तीव्रता का मान आपको जब ज़्यादा मिलने लगे तब तो होता है संपोषी व्यतिकरण, ठीक है, मीन्स वहां अच्छी दीप्त फ्रिंज बनती है। जब इस तीव्रता का मान आपको कम मिलने लगे तब वहां होता है विनाशी व्यतिकरण। समझ गए बात को? मीन्स अब देखो इस टर्म का मेरे को सॉल्यूशन करना है तो देखिए ये फर्स्ट वाले की तीव्रता सेकंड वाले की तीव्रता पे डिपेंड कर रही है, साथ साथ किस पर डिपेंड कर रही है, बनने वाले एंगल थीटा के ऊपर, मीन्स कोस के साथ जो एंगल है उस पर भी ये डिपेंड करेगी। यदि इसकी तीव्रता मेरे को बढ़ानी है तो देखो ये ऐड हो रहा है, वो यदि ऐड होता रहे तो इसकी तीव्रता बढ़ जाएगी, ठीक है। जब ये यहां से घट जाएगा तो इसकी तीव्रता घट जाएगी, मीन्स विनाशी व्यतिकरण हो जाएगा। तो इसको आपको बढ़ाना है तो कोस थीटा को आपको यहां से गायब करना है, कोस थीटा को गायब करना है तो आप थीटा की जगह अगर जीरो रखते हो तो कोस जीरो कितना होता है, 1, ऐड होकर रह जाएगा, ठीक है। देखिए मैं एडिंग बाद में लगाता हूं कि किस व्यतिकरण का डिस्कशन हो रहा है, पहले आप समझिए। If delta बराबर क्या हो, जीरो, तब आई बराबर क्या मिल जाएगा आपको, इसको इक्वेशन दो, दिया हुआ है then from इक्वेशन 8 क्या मिल जाएगा आपको, I equal to I1 plus I2 plus 2 root I1 I2। अच्छा, इसको आप क्या लिख सकते हो, क्या एक कोई फॉर्मूला बना सकते हो इसकी मदद से, आप इजीली बना सकते हो। कैसे, I equal to, इसको यदि ऐसे लिखे और रूट I1 plus root I2 का मैं स्क्वायर लूँ तो देखो फर्स्ट का स्क्वायर करो ये मिल जाएगा, सेकंड का स्क्वायर करो ये मिल जाएगा, प्लस 2ab। Means हमने ये देखा कि इसके बीच में कैसा साइन आ गया, प्लस का साइन आ गया, तो प्लस का साइन आते ही समपोषी व्यतिकरण होगा। इसका मीनिंग क्या है, यहाँ थीटा बराबर 0 आपको मिलते ही कैसा व्यतिकरण होगा, समपोषी व्यतिकरण होगा। समपोषी मीन्स कंस्ट्रक्टिव। समझ गए मेरे दोस्त कि क्या अपन ने पढ़ा। अब बात यह है कि जब डेल्टा बराबर 0 है तो फाई की वैल्यू क्या होगी, या थीटा जो अपन ने लिया इसको लाइक एज आप फाई से भी डिनोट करते हो, कलांतर को आप फाई ज्यादा बोलना पसंद करते हो, पर थीटा अपन कलांतर लेके चलें तो मैं थीटा ही लिखने वाला हूं। तो यहाँ थीटा की वैल्यू क्या है, देखो यहां समझ लो, थीटा बराबर क्या है, 2 pi upon lambda into delta. Theta बराबर फर्स्ट टर्म है 2 पाई अपॉन लेमडा, यहां जीरो रखा तो थीटा मेरे को क्या मिल गया, जीरो। मीन्स डेल्टा बराबर जीरो है तो मेरे को यहाँ थीटा भी क्या मिल गया, जीरो। मीन्स या तो डेल्टा बराबर जीरो हो या थीटा बराबर जीरो हो, उस कंडीशन में वहां समपोषी व्यतिकरण मिलता है और तीव्रता का मान अधिकतम प्राप्त होता है। मीन्स ये जो तीव्रता आई आपको मिली है, इस तीव्रता का मान क्या प्राप्त होगा, मैक्सिमम प्राप्त होगा। ठीक है, अब आपसे क्वेश्चन ये होता है कि सर आपने जीरो तो रख दिया, जीरो के अलावा और भी वैल्यू तो हम रख सकते हैं जिससे हमें मान और अच्छे मिलने शुरू हो, तो रख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यदि मान लो डेल्टा की जगह आपको क्या रखना होता, मीन्स जीरो नहीं, ये बाद में निकालो। यदि थीटा आप क्या रख दो, 2 पाई, क्योंकि कोस 2 पाई भी क्या होता है, जीरो होता है। तो कोस 2 पाई अगर जीरो होगा, इसका मीनिंग क्या है कि ये वापस से एडिशन में आएगा, एडिशन में आएगा मीन्स वापस वहां समपोषी व्यतिकरण। तो देखिए थीटा जीरो मिले, 2 पाई मिले, 4 पाई मिले एंड सो ऑन, ऐसे ही चलता जाए। तो देखो इसके रेस्पेक्ट में यहां पर डेल्टा आपको क्या मिले, 2 पाई है, तो थीटा बराबर 2 पाई अपॉन लेमडा इंटू फतांतर डेल्टा एक्स। डेल्टा एक्स हम निकालने जा रहे हैं, समझ लेना भैया, मैं सीधा बता सकता हूं लेकिन समझिए चीज को। 2 pi upon lambda delta x हो गया, ठीक है। थीटा हमारे पास फर्स्ट वाला हमने कर लिया, दूसरा क्या है 2 पाई, तो ये क्या हो गया 2 pi into lambda into delta x. 2 pi से 2 पाई चला गया, डेल्टा एक्स क्या मिल गया लेमडा। मीन्स जब हमें ये वाला 2 पाई मान मिलेगा तो इस 2 पाई के रिस्पेक्ट में फतांतर हमें क्या मिलेगा, लेमडा मिलेगा। That's okay. Means second वाला मान यहाँ क्या आएगा, लेमडा। आगे क्या है, 4 पाई भी जीरो होता है, रखो तो 4 पाई 2 pi upon lambda delta x, 2 pi का डिवाइडेशन दिया 2 मीन्स डेल्टा एक्स वापस क्या आ गया 2 लेमडा। इसका मीनिंग यहाँ पर हमें क्या मिल जाएगा 2 लेमडा, और ये वैल्यू ऐसे ही बढ़ती जाएगी। तो देखिए डेल्टा बराबर ये मान आपको मिले, थीटा बराबर यदि ये मान आपको मिले तो वहां कौन सी घटना घटित होगी, समपोषी व्यतिकरण की घटना घटित होगी। मैंने देखो उल्टा बताया है, रटवाया नहीं है, यहां से वो निकालना सिखाया है दोनों। मैं ये पहले बताकर ये निकाल सकता था लेकिन बच्चा अच्छा नहीं समझता, ये मेरी फीलिंग है, बाकी आप जैसा चाहो आपकी मर्जी, स्वतंत्रता का अधिकार है। समपोषी व्यतिकरण क्लियर है, मीन समपोषी व्यतिकरण में जो तीव्रता मिलती है वो तीव्रता क्या मिल जाती है आपको, अधिकतम मिलती है। अब देखो नेक्स्ट टास्क अपने लिए क्या होगा कि आपसे कोई कहे कि इस तीव्रता के मान को मेरे को कम करना है, तो तीव्रता कम कब होगी, जब इस वैल्यू में से ये वैल्यू थोड़ी घट जाएगी, क्योंकि माइनस होगा तो थोड़ा कम मिलेगा। अब माइनस कब होगा, कौन से कोस की वैल्यू नेगेटिव होती है वो मेजर कर लो, काम हो जाएगा। कौन से कोस की होगी, पाई की होगी, 3 पाई की होगी, 5 पाई की होगी। देखिए यदि सेकंड वाला पॉइंट मैं समझा रहा हूं, if theta बराबर पाई हो, 3 पाई हो, 5 पाई हो, इस कंडीशन में कोस की वैल्यू हमेशा क्या बनी रहेगी, -1। कोस की वैल्यू -1 है तो वैल्यू आप पुटअप कर दो, वैल्यू पुटअप करने के बाद सॉल्यूशन कर लो। देखो कैसे करोगे, यहां से देखो, then from equation 8 क्या मिला, I equal to I1 plus I2 plus 2 root I1 I2। यहाँ कोस की इनमें से कोई सी भी वैल्यू रखो, वैल्यू क्या मीन्स आपको ये ध्यान रखना है ये माइनस होना चाहिए, तो ये माइनस कौन सी वैल्यू पे होता है, ये सारी वैल्यूज होती है उन पर ये माइनस हो जाता है। तो देखिए नेक्स्ट वाला स्टेप अपने पास क्या रहेगा, I equal to, मैं ये रफ करता हूं अदरवाइज आप थोड़ा कम समझ पाओगे, I equal to I1 plus I2 minus 2 root I1 I2। तो I इसको इस फॉर्मूले की तरह लिखोगे तो root of I1 plus root of I2 का क्या हो जाएगा जी, स्क्वायर हो जाएगा, प्लस नहीं जी बीच में क्या आएगा, माइनस आएगा। मीन्स हमने देखा एक में से दूसरा माइनस हो रहा है तो यहाँ जो तीव्रता मिलती है वो कौन सी, मिनिमम तीव्रता मिलती है, मिनिमम इंटेंसिटी मिलती है। तभी इस कंडीशन को आप किस में पढ़ते हो, विनाशी व्यतिकरण, क्योंकि डिस्ट्रक्टिव बोलते हैं इसको अदर लैंग्वेज में, डिस्ट्रक्टिव। ऐसा इस वजह से होता है जब दो तीव्रता ऐड होती है तो तीव्रता अधिकतम हो जाती है, तो मीन समपोषी व्यतिकरण में तीव्रता ज्यादा मिलती है और विनाशी व्यतिकरण में तीव्रता आपको कम मिलती है। मीन्स जो तीव्रता आपको दी गई होती है उससे भी ज्यादा, या जो तीव्रता दी गई होती है उससे भी कम तीव्रता आपको मिलती है। यहां तक हुआ, ठीक है। अब एक पॉइंट और आता है, आपको कहा जाता है समपोषी और विनाशी के लिए यदि हमें औसत वैल्यू निकालनी होती है तो हम औसत कैसे निकालें, ठीक है, इजीली निकाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। देखो नेक्स्ट यदि आपके पास ऐसे आए कि औसत तीव्रता की वैल्यू हमें बताइए, औसत तीव्रता, तो देखिए औसत का मीनिंग क्या होता है, संख्याओं का योग बटा संख्याओं की संख्या। संख्याएं अपने पास मैक्सिमम है, अपने पास क्या है, मिनिमम है। दो संख्याएं हैं तो इन दोनों संख्याओं का योग means I maximum plus I minimum, संख्याओं की संख्या दो किसके बराबर होगी, I average, औसत के बराबर होगी। अब यदि आपको यहां से व्यंजक निकालना है तो निकाल सकते हो, मैं यहीं पे बता देता हूं ताकि एक स्क्रीनशॉट में तीनों चीजें आपके एक साथ क्लियर हो। क्लास लंबी हुई है क्योंकि पूरा टॉपिक एक ही क्लास में देना रहता है जिससे बच्चा अच्छा समझ पाता है। देखिए I average, I maximum क्या है आपके पास, और root I1 plus root I2 square plus minimum क्या है, root I1 minus root I2 square divided by 2। करो solution, I average equal first का स्क्वायर I1 second का square I2 plus 2 root I1 I2 plus first का स्क्वायर I1 second का स्क्वायर I2 plus नहीं माइनस आएगा 2 root I1 I2, this will be cancel out divided by, that's okay. I1 I1 2 I1 हो गया, that means I average equal, ध्यान से देखना, 2 I1 plus 2 I2 divided by 2, तो I average आपको क्या मिल गया, I1 plus I2। ठीक है, ये टास्क भी आपको कंप्लीट करना रहता है। कई बार आपको डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि एवरेज वैल्यू क्या है, तो इस प्रकार से आप एवरेज वैल्यू निकाल सकते हो। व्यतिकरण कंप्लीट है, फिर भी देखो मैंने इतने कॉन्सेप्ट बताए, एक कॉन्सेप्ट फिर भी मैं मिस कर रहा हूं। आपको संपोषी व्यतिकरण के लिए बीच का फ्रिंज गैप भी पूछा जाता है, जो हम आगे कवर करेंगे। जब आपको फ्रिंज चौड़ाई पढ़ाएंगे उसमें ये टॉपिक वापस से अपन थोड़ा कवर करेंगे। समझ आया पूरा? क्लास लंबी है लेकिन समझना बहुत नेसेसिटी रहता है, क्योंकि इस डेरिवेशन को दो क्लास में नहीं तोड़ सकते अपन, समझ ही नहीं आएगा तोड़ेंगे तो, कि पहली वाली क्लास में क्या हुआ था, आगे वाली क्लास में क्या, पूरा एक साथ जब आप देखोगे तब भी आपके अच्छे से समझ आएगा। और मैंने पूरा प्रयास किया है आपके लिए कि मैं पूरा टॉपिक अच्छे वे में गुड मैटर आपके सामने यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे मैं रखूं। ये iStudy की पूरी मेहनत है आपके लिए, हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं तो इतना आपका भी बनता है कि क्लासेज यदि लास्ट तक आप अटेंड कर रहे हो तो इनको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब है जिनसे हम मोटिवेट होते हैं और इससे भी शानदार और बेहतर क्लास आप तक लाने के लिए पूरा प्रयास करते हैं। Thank you.